नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajeev Saini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जहां पर इंपोर्ट export नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक आज आपके लिए लेके आए हैं, how to start your own business in japan, यानी japan में आप कैसे अपना business ओपन कर सकते हैं, उसमें क्या आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिल जाते हैं, कितने टाइप की कंपनीज ओपन होती है, कि जो लीगल एंटिटी है, कितने टाइप की कंपनी रजिस्टर्ड होती है japan में, business अपॉर्चुनिटी क्या क्या आपके पास में, क्या business अपॉर्चुनिटी, क्या आप उसमें आप अपना business एक्सप्लोर कर सकते हैं, और business वीजा लेना कितना आसान है, टैक्सेशन सिस्टम कैसा है, ये सब क्वेश्चंस का आंसर लेकर आए छोटी सी वीडियो में बने रहे हमारे साथ। सबसे पहले यहाँ पर पॉइंट है बेनिफिट्स, यानी what are the benefits अगर आप japan में अपनी कंपनी को ओपन करते हैं, japan में अपना business स्टार्ट करते हैं, तो एक आपको देखने को मिला स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी, यानी स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी तो है ही है, उसमें कोई डाउट नहीं है, यानी वर्ल्ड थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, that is five point four, around रफली five point four trillion US dollar. Trillion की बात हो रही है, मिलियन नहीं, बिलियन नहीं, ट्रिलियन। 5.4 ट्रिलियन यूएस डॉलर का इकोनॉमी है japan का। लोगों के पास पैसा है, खर्च करते हैं। तो सेकंड नंबर की अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर आपको वहां देखने को मिल जाता है, यानी आपको इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड, ट्रांसपोर्टेशन, जैसे बुलेट ट्रेन का भी आपने नाम सुना होगा, ट्रांसपोर्टेशन जबरदस्त आपको मिल जाती है। बुलेट ट्रेन तो अभी हिंदुस्तान में भी चलने वाली, वो भी japan ही उसमें हमारी हेल्प कर रहा है। अहमदाबाद से मुंबई जिस पे काम चल रहा है। अगर मैं बात करूं हाई परचेजिंग पावर, लोगों के पास पैसा है, परचेजिंग पावर है, तो लोकल मार्केट में जब आप सेल करेंगे थोड़ा वो चूजी ज़रूर होते हैं, वो एक निगेटिव पॉइंट भी है इसका, चूजी रहते हैं कि क्वालिटी बहुत अच्छे से चेक करते हैं, तो वहाँ क्वालिटी मीट करने के लिए आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा as a Asian, as a Indian exporter या फिर एज ए इंडियन बिजनेसमैन, क्योंकि हमारे यहाँ क्वालिटी का उतना स्टैंडर्ड नहीं जितना कि japan में। japan से क्वालिटी जैसे uh, ये रहते हैं, काइजन है वो japan से आया है, और फाइव एस सिस्टम है वो japan से आया है, मतलब डिसिप्लिन के नाम में तो japan नंबर वन है, क्वालिटी के नाम में भी ज-, japan नंबर वन है ही। अगर बात करूं नॉलेजेबल बायर की, तो जो बायर है नॉलेजेबल है, चूजी है, अब वो तो मैंने आपको बता ही दिया कि चूजी है, वो छोटी-छोटी चीज़ में भी मतलब वो कमी निकालने की कोशिश करते हैं, इसमें ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, उसको इंप्रूव करो, लेकिन वो हेल्प भी करते हैं, गाइड भी करते हैं। अगर मैं बात करूँ क्वालिटी की, तो वो मतलब they are ready to pay slightly more if your quality meet their standards. अगर आपकी क्वालिटी मीट कर रही है तो वो आपको जरूर ज़्यादा पैसा पे करेंगे, उसमें कोई डाउट की बात नहीं है। आपका प्रीमियम क्वालिटी का प्रोडक्ट है तो वो जरूर वहां पे सेल होगा। अगर मैं बात करूं नेक्स्ट बेनिफिट की, क्विक business सेटअप हो जाता है लगभग टू वीक्स में, टू वर्किंग वीक्स में, यानी पंद्रह दिन के आसपास में आपकी कंपनी पूरी सेटअप हो जाती है। अगर मैं बात करूं हाई एजुकेटेड वर्कफोर्स, यानी जब आपकी कंपनी आप ओपन करते हैं आपको वहाँ पे स्किल्ड मैन पावर की जरूरत रहती है, तो वहाँ पर मैन पावर स्किल्ड भरपूर मात्रा में है, यानी आप man power direct ready to use आप वहाँ से रिक्रूट कर सकते हैं और आप उसको जल्दी से ट्रेंड कर सकते हैं अपने हिसाब से। ऑलरेडी वो हाफ ट्रेंड या फिर मतलब नॉर्मल मार्केट के हिसाब से ट्रेंड रहता ही है। आपका कैसा business है, आपका कैसा business मॉडल है, अपने हिसाब से थोड़ा सा बस आपको ट्रेनिंग देना है और वो हो जाएंगे ready to use for your company. Discipline in everybody, बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन, क्योंकि पहले तो पूरा मतलब जो आर्मी ही थी japan में, उसकी एक कहानी, लंबी कहानी, यूएस और आर्मी में जब सब कुछ हुआ तो वो उस डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन बात यही है कि वो लोग इतना डिसिप्लिन है कि टाइम पे उठते हैं, टाइम पे खाते हैं, टाइम पे स्कूल जाते हैं, टाइम पे ड्यूटी जाते हैं। वो इतने प्रोफेशनल है कि पैदल चलना ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर आपके पास गाड़ी है, चार गाड़ी है, तो ऐसा नहीं कि मैं मैं ड्यूटी जा रहा हूँ, मैं अपनी कार लेके जा रहा हूँ, वो ड्यूटी जा रहा है, ऑफिस जा रहा है, वो अपनी कार लेके जा रहा है, ऐसा नहीं। थोड़ा सा पैदल जाएंगे, घर के पास से बस मिल जाएगी, ट्रेन मिल जाएगी, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन मिल जाएगी, तो उसका ज़्यादा वो यूज़ करते हैं। इसलिए हेल्थ कॉन्शियस भी रहते हैं, हेल्थ कॉन्शियस फूड भी खाते हैं, उबला हुआ खाना ज़्यादा खाते हैं, इसलिए लंबी हाइट भी होती है, लॉन्ग लाइफ भी होती है। तो वैसा आप भी हेल्थ कॉन्शियस जो बिहेवियर, हेल्थ कॉन्शियस हैबिट है, वो आप भी वहां जाकर डेवलप कर सकते हैं। ये तो पॉजिटिव साइड हो गया। कुछ किसी चीज़ की निगेटिव साइड्स भी होती है। तो डिसएडवांटेज क्या है वहां पर business ओपन करने का? तो एक है एजिंग डिसएडवांटेज, यानी वहां की जो पॉपुलेशन है, जो मोर, वहां की जो टोटल पॉपुलेशन 12.58 करोड़ की, उसकी मोर देन 25% अबव 65 एज के लोग हैं, यानी ओल्ड पॉपुलेशन भी है, तो वो एक निगेटिव पॉइंट्स में भी आ जाता है। उसी का भी अगर रिफ्लेक्टिव हम एज ए बिजनेसमैन की तरह सोचें तो वही एक business अपॉर्चुनिटी भी हमारे लिए निकल के आती है कि और आगे हम बात करेंगे ओल्ड पीपल केयरिंग, जैसे कि मतलब चाइल्ड केयरिंग business रहता business रहता है, चाइल्ड केयरिंग केयरिंग सर्विसेज रहती है, ऐसी old people, old elders elders caring services को बोलते हैं। वो हम आगे बात करेंगे कि सर्विसेज हमें क्या business अपॉर्चुनिटी हमारे पास में है। तो इसका जो एजिंग है, एजिंग एक इश्यू है कि जो पॉपुलेशन है twenty five percent more than seventy sixty five age की, क्योंकि लंबी लाइफ जीती है, तो 65 के बाद में फिर बॉडी में वो ताकत नहीं रहती, एनर्जी नहीं रहती, लेकिन वो मेंटली बहुत स्ट्रांग है, आपको गाइड अच्छे से कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं डिमांडिंग बायर की, तो जो बायर है, कस्टमर है, मैंने पहले बताया चूजी है, डिमांडिंग डिमांडिंग है, तो छोटी छोटी चीज़ों में भी वो मतलब नुक्स निकालने की कोशिश करता है, उससे हमारा भी इंप्रूवमेंट आता है। अगर कुछ हमें आप ही अगर हम कुछ गलती बता रहे हैं, सर आपका ये प्रॉब्लम है, ये गलती है, तो उससे हमें पॉजिटिव लेना चाहिए, उससे हमारे में इंप्रूवमेंट आएगा, हम उसमें सुधार ला सकते हैं, सुधार लाएंगे तो फिर वो हमारा काम बन जाएगा। कॉस्टली business सेटअप है, ये एक निगेटिव पॉइंट हो जाती है। लैंग्वेज थोड़ा सा बैरियर है, वो मतलब लैंग्वेज कॉन्शियस है, अपनी लैंग्वेज में ज़्यादा बात करना पसंद करते हैं, अपनी लैंग्वेज में ज़्यादा थोड़ा काम करना पसंद करते हैं, पर ऐसा नहीं कि इंग्लिश वहाँ नहीं चलती, इंग्लिश भी चलती है, आप वहाँ business सेटअप कर सकते हैं। Business अपॉर्चुनिटी की बात करें, यानी वो कौन कौन सी business अपॉर्चुनिटी जो कि आप एक्सप्लोर कर सकते हैं japan में, तो सबसे पहले पायदान पे आता है import export business, यानी जो फॉरेनर्स आते हैं वो वहां पर import export का business ज्यादा ओपन करते हैं, पॉपुलर है, सबसे ज्यादा लोग import export का business करते हैं, इसलिए इकोनॉमी ज्यादा करो। कोई भी आप कंट्री देखिए जिसमें import export का धंधा ज्यादा से ज्यादा होता है वो कंट्री बहुत ज्यादा, क्योंकि उसके पास में फॉरेन करेंसी आती है तो कंट्री बूस्ट होती है कि इकोनॉमी को बूस्ट मिलता है। क्योंकि आप खुद से कितना भी काम करें, जब तक आप लोगों को नहीं रेडी करेंगे, लोगों को तैयार नहीं करेंगे, जैसे हम भी एक मुहिम, हम भी एक कैंपिंग चला रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा हम exporter को रेडी करें हिंदुस्तान से, ताकि हमारी कंट्री की इकोनॉमी को बूस्ट मिले और जो हमारी कंट्री की इकोनॉमी है मतलब सिक्स्थ प्लेस पे है, वो सिक्स्थ प्लेस से जाके नंबर वन प्लेस पे आए। जैसे अभी चाइना और यूएस में economy number one, number one power, number one power का जो भूत सवार है उनके पास में, तो हिंदुस्तान से शांति प्रिय देश है तो लड़ाई में नहीं जाएगा, लेकिन हम इकोनॉमी को आगे लेके जरूर जाएंगे अपनी। अगर मैं बात करूं सेकंड नंबर की, तो जो जो import export का business जो मैं बता रहा था उसमें जो क्या क्या प्रोडक्ट सेलेक्ट करते हैं जो नॉर्मली वहां पे ज़्यादा चलते हैं, फूड business आप चालू कर सकते हैं। ऑर्गेनिक में बहुत ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि वो हेल्थ कॉन्शियस है, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, तो फूड प्रोडक्ट आप कर सकते हैं। आप वहाँ पे अपना जो क्लोथिंग का business है, जैसे गारमेंट्स है, क्लोथिंग आप कर सकते हैं, मेटल का आप कर सकते हैं, कमोडिटीज़ का आप कर सकते हैं, कार का कर सकते हैं, मशीनरीज का कर सकते हैं, क्योंकि जापानीज कुछ कंपनी हिंदुस्तान में भी अपना प्रोडक्शन करती है। कार मैन्युफैक्चरिंग, ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में तो नंबर वन है, क्वालिटी उनकी बहुत स्टैंडर्ड है। आप अपना जो रेस्टोरेंट है, indian restaurants वहाँ पे ओपन कर सकते हैं, वहाँ पे उनका भी जो रेस्टोरेंट है उसकी भी फ्रेंचाइजी आप लेके वहाँ पे ओपन कर सकते हैं, वो भी अच्छा चलेगा क्योंकि लोग बाहर ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। ट्रैवल एजेंसी का अगर आपका एक्सपीरियंस है, आप टूर एंड ट्रैवल का आप काम करते हैं हिंदुस्तान में, या फिर आपका कहीं का भी एक्सपीरियंस है, तो आप विदाउट एक्सपीरियंस तो मत कीजिए। एक्सपीरियंस अगर आपका है तो ट्रैवल एजेंसी वहां पे एक अच्छी ऑप्शन हो सकती है, आप उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। language school खोल सकते हैं क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज सीखने का उनको शौक है, तो language school भी आप उसमें ओपन कर सकते हैं। रियल एस्टेट का business अगर आपका है, कंस्ट्रक्शन का, building construction, road construction, real estate का जो भी अगर आपका काम है, आप उसको एक्सप्लोर करना चाहते हैं, इंटरनेशनल मार्केट में लेके जाना चाहते हैं अपने business को, तो रियल एस्टेट का काम वहां पे अच्छा चलता है। होटल business अच्छे चलते हैं वहां पर। डांस स्कूल, अगर आपका डांस का फैशन है, आप डांस करते हैं, डांस सिखाते हैं और आप यहाँ पे भी आपका डांस स्कूल है, तो japan में भी आपका डांस स्कूल अच्छा चलेगा। एल्डर्स केयरिंग सर्विसेज, जैसे चाइल्ड केयरिंग सर्विसेज रहता है, तो पॉपुलेशन मोर देन 75, 65 एज का है, 25, 25% के ऊपर पॉपुलेशन, यानी 12.58 करोड़ का 25% आप लगा लीजिए, खुद कैलकुलेट कर लीजिए, वो उतना पॉपुलेशन मतलब एल्डर है, तो एल्डर की केयरिंग सर्विसेज भी वहां बहुत ज्यादा चलती है, तो अगर आप वो सर्विसेज दे सकते हैं तो भी आप अच्छा पैसा बना सकते हैं। फिटनेस सेंटर, क्योंकि हेल्थ कॉन्शियस है, फिटनेस रहना चाहते हैं, वो फिट रहना चाहते हैं at till at the last breath of your your last breath, वो फिट रहना चाहते हैं, तो अगर फिटनेस का भी कोई आप काम कर सकते हैं तो वो भी अच्छा वहां चलेगा।
अरोमा थेरेपी बहुत अच्छा चलता है, जैसे योगा, योगा स्कूल भी वहाँ अच्छा चलता है, योगा स्कूल आप कर सकते हैं। अरोमा थेरेपी, अरोमा थेरेपी तो बहुत चार्जेबल भी है, यानी एक घंटे का अगर मैं बताऊं तो फोर थाउजेंड से एट थाउजेंड, फोर थाउजेंड से एट थाउजेंड येन से लग जाता है, यानी अगर इंडियन रुपीस में बात करूं तो लगभग ढाई हजार रुपये से पांच हजार रुपये के आसपास में लग जाता है पर आवर का जो चार्ज है एरोमा थेरेपी का। अगर एरोमा थेरेपी का आपका एक्सपीरियंस है, आप उसके एक्सपर्ट हैं, तो वहां पर आपका अपना बिजनेस ओपन करके एरोमा थेरेपी का आप अच्छा पैसा बना सकते हैं। अगर टाइप ऑफ कंपनीज की बात करें, यानी वो कौन कौन सी टाइप ऑफ कंपनी जो कि ज्यादा फेमस है, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे टोटल पांच पॉइंट आपकी पांच टाइप की कंपनी रहती है japan में जो अब लीगल एंटिटी है, एंटिटी है। तो नंबर वन पे आता है स्टॉक कंपनी, जिसमें जो कि वैसे स्टॉक कंपनी जो है वो भी बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत जैसे यहाँ पे सेबी है तो japan में भी बहुत अच्छी बड़ी कंपनी है, तो उसमें भी आप अपना मतलब स्टॉक जो आपकी कंपनी रहेगी उसमें आप स्टॉक मार्केटिंग का भी ये कर सकते हैं, मतलब उसमें लिस्ट कर सकते हैं अपनी कंपनी को। एलएलसी रहती है, नंबर नंबर टू नंबर पे आता है एलएलसी लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी, यानी उसमें लायबिलिटी लिमिटेड हो जाती है। तो वो मैं पहले वीडियो में भी बताया हुआ, जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर जो हमें पहले से फॉलो कर रहे हैं तो वो लिमिटेड लायबिलिटी और अनलिमिटेड लायबिलिटी क्या होती है वो डिफरेंस उनको जरूर मालूम है। तो लिमिटेड लायबिलिटी आपको हो जाती है। और कितना आपका खर्चा आता है एलएलसी बनाने के लिए, तो लगभग पांच हजार येन से आपको, पांच लाख येन से आपको लग जाते हैं। इंडियन करेंसी में अगर बात करूं तो three point one lakh Indian rupees, three point one lakh Indian rupees आपको लग जाते हैं। अगर सेकंड नंबर, अगर नेक्स्ट नंबर की बात करें तो नेक्स्ट नंबर, और इसमें एक एलएलसी जो है उसमें वर्चुअल ऑफिस नहीं चलता है, उसमें मैंडेटरी आपका फिजिकल ऑफिस वहां होना जरूरी है, ये एक रिक्वायरमेंट है। अगर मैं बात करूं नेक्स्ट नंबर कंपनी की तो वो आ जाता है जनरल पार्टनरशिप कंपनी। तो जनरल पार्टनरशिप कंपनी में जो लायबिलिटी है वो अनलिमिटेड होती है। अगर मैं और उसमें कितना खर्चा आता है तो लगभग लगभग जनरल पार्टनरशिप में थ्री लाख येन्स आ जाता है। तो उसको अगर इंडियन करेंसी में बात करूं तो one point eight seven, one point eight seven Indian rupees, one point eight seven lakh rupees में आपका कंपनी ओपन हो सकता है। अगर लिमिटेड पार्टनरशिप कंपनी की बात करूं, लिमिटेड पार्टनरशिप कंपनी में जो शेयर होल्डर्स हैं उनका लायबिलिटी लिमिट कर दिया गया और उसमें एक सिंगल पर्सन भी ओपन कर सकता है। लिमिटेड पार्टनरशिप कंपनी, एक सिंगल पर्सन और उसका एक पार्टनर, तो वो कंपनी आप ओपन कर सकते हैं। फिफ्थ टाइप की फिफ्थ एंड लास्ट कंपनी जो है वो ब्रांच ऑफिस है, लेकिन ब्रांच ऑफिस में कोई आप अपना कॉमर्शियल एक्टिविटी नहीं कर सकते, प्रमोशन कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं, वो सब काम कर सकते हैं। जैसे हमारी कंपनी aglobalexport है तो वहां जाके हम कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते हैं ब्रांच ऑफिस के द्वारा। ब्रांच ऑफिस के द्वारा से वहां से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, अपने बिजनेस का प्रमोशन कर सकते हैं, वहां पे जा जाके उससे मतलब इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना एक, एक ब्रांच ऑफिस के अंडर में आता है, लेकिन कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते हैं, कोई कॉमर्शियल नहीं कर सकते, इसलिए उसमें टैक्सेशन का भी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अगर मैं बात करूं टैक्सेशन, तो टैक्सेशन थोड़ा सा ज़्यादा, लेकिन उसी हिसाब से आप कमाते भी अच्छे, थर्टी परसेंट तक का टैक्स आपको लग जाता है, वो तो हिंदुस्तान में भी लगता है, तो यहाँ भी तो लोग काम करते हैं। business वीजा की अगर मैं बात करूं तो business वीजा लेना बहुत आसान है, आपको एम्बेसी से कॉन्टैक्ट करना है, जो business वीजा है उसका फॉर्म है, फॉर्म फिलअप कर देना है, जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है वो सब आपको कलेक्ट करना है, जैसे आपका पासपोर्ट हो गया, वैलिड पासपोर्ट यानी सिक्स मंथ की वैलिडिटी होना उसमें अनिवार्य है, आपके फाइनेंशियल प्रूफ आपके पास में हो गए, डॉक्यूमेंट्स आपके सभी हो गए, इन्विटेशन आपके पास में होगा, वीजा फीस आप उसमें पे कर दे, वीजा फीस कितना थ्री थाउजेंड येन्स आपको लग जाते हैं, यानी अगर सिंगल एंट्री, एंट्री आपकी थ्री थाउजेंड येन्स यानी लगभग one thousand eight hundred seventy one rupees. अगर मल्टीपल एंट्री है, मल्टीपल एंट्री एंट्री के लिए उन्होंने सिक्स थाउजेंड रखा वीजा फीस, सिक्स थाउजेंड येन्स यानी इंडियन रुपीज में अगर बात करूं तो three thousand seven hundred forty four rupees आपको लग जाता है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए, हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि japan में business करना चाहता है, हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि अपनी कंपनी को इंटरनेशनल लेवल पर लेके जाना चाहता है, हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि लोकल में business कर रहा है और इंटरनेशनल मार्केट में business लेके आना चाहता है। और हमेशा की तरह से खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और हिंदुस्तान का export बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.